नमस्कार दोस्तों, Getsuccess247 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आप सभी के लिए लेके आ चुका हूँ rajasthan_current_affairs का एक और वीडियो। आज है 20 अप्रैल, 20 अप्रैल के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के यहाँ पे बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। कल जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था पहले उसका जवाब दे देता हूँ कि कालिदास ने किस नदी की अंतःसलीला नाम से व्याख्या की थी। इसका करेक्ट जवाब था लूनी नदी, और बहुत से हमारे दोस्तों ने एकदम सही जवाब दिया था। और आज का आपका क्वेश्चन जिसका आपको जवाब कमेंट बॉक्स में देना है कि हज़ार खंभों का नगर किसे कहते हैं। चार ऑप्शन आपके सामने है, रणकपुर, दिवेर, चित्तौड़गढ़ या फिर भरतपुर। हज़ार खंभों का नगर, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन के साथ। आज का आपका पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि हिंदी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया। हिंदी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये जो पुरस्कार मिला है वो राजस्थान के व्यक्ति है और राजस्थान की करंट अफेयर्स की हम यहाँ पे बात कर ही रहे हैं। नंद किशोर आचार्य, सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये राजस्थान के निवासी है, राजस्थान के बीकानेर के निवासी है, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, 17वीं लोकसभा चुनाव में राजस्थान से कितनी महिला निर्वाचित सांसद है? तो कितनी है दोस्तों कुल? 3 है। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नाम बता देता हूँ, रंजीत जो कि है भरतपुर से, जसकौर मीणा जो कि है दौसा से, दिया कुमारी जो कि है राजसमंद से। ये 3 है। आगे चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर कि अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव कहाँ मनाया गया। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को फॉलो कर लीजिए, उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ आपको प्रीवियस सभी वीडियोज़ की पीडीएफ मिल जाएगी और इस वीडियो की पीडीएफ भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव कहाँ मनाया गया? ये मनाया गया दोस्तों बीकानेर में। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा पुराना है, हालांकि है 2020 का ही, लेकिन थोड़ा सा पुराना क्वेश्चन है। देखिए पुराने क्यों ले रहा हूँ क्वेश्चन, क्योंकि अभी हाल ही में आपको पता है लॉकडाउन वगैरह चल रहा है, तो करंट में कोई भी इवेंट नहीं हो रहे हैं। और राजस्थान जी के अगर करंट इवेंट नहीं हो रहे हैं तो राजस्थान जी की आपकी करंट की कैसे बनेगी। तो कुछ क्वेश्चन आपके पहले के भी ले रहा हूँ ताकि आपका रिवीजन होता रहे। ठीक है दोस्तों, आप समझेंगे ये सब बात। बीकानेर में मनाया गया और जनवरी 2020 में मनाया गया। कौन सा था ये? 27वां था, 27वां ऊंट महोत्सव। तो ये सभी चीज़ें आप याद रखना। चौथा क्वेश्चन के राजस्थान के किन शहरों में दो दो नगर निगम स्थापित करने की अधिसूचना जारी जारी हो चुकी है? यानी कि राजस्थान के किन शहरों में एक से दो नगर निगम बन गए, यानी कि दो दो नगर निगम है एक एक शहर के अंदर। यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उक्त सभी, यानी कि कोटा, जोधपुर और जयपुर, इन तीनों में अब क्या है, दो दो नगर निगम है। ठीक है, इसकी अधिसूचना जारी हो चुकी है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए।
आगे देखते हैं कि बीसवीं पशु गणना में राज्य के पशुधन में कितने प्रतिशत की कमी हुई। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि बीसवीं पशु गणना अभी लेटेस्ट की है और इस बार 101% आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पक्का बनेगा। तो बीसवीं पशु गणना हो सका तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा इसका पूरा। एक बीसवीं पशु गणना है और एक नवीनतम वन रिपोर्ट भी आ चुकी है। इन दोनों से आपके इस बार 101% क्वेश्चन आएगा एग्जाम के अंदर क्योंकि ये लेटेस्ट है। तो इन दोनों का अलग से वीडियो बना दिया जाएगा, उसकी टेंशन आप मत लेना। इसका क्वेश्चन का जवाब आपका क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन, एक पॉइंट छियासठ प्रतिशत की कमी हुई है। 2012 की अगर बात करें, राजस्थान में वर्ष 2012 में 577 लाख पशुधन था, जो वर्ष 2019 में घट के कितना हो गया है, 568 लाख। ठीक है, तो इस दौरान ये जो पूरी प्रतिशत की कमी हुई है वो है एक पॉइंट छियासठ प्रतिशत की यहाँ पे कमी दर्ज की गई है। तो दोस्तों धन्यवाद, आज के वीडियो में बस इतना ही।